हेलो व्रिवन कैसे हैं आप सब तो फ्रेंज देखिए आज मैं आपको लड़ु गोपाल की ड्रेस बनाना बताऊंगी कैसे हमने देखिए के तीन संदर ड्रेस बनाई है और यह हमने अपने काना जी को बनाई है तो यह ड्रेस मैं आज आपको बताऊंगी कैसे बनानी है तो च यह मैंने इसमें 18 फंदे डाले हुए हैं इसमें 18 फंदे डाले हुए हैं नौ नंबर की स्लाइस में बना रही हूं काना जी की ड्रेस और अगर आप देखे एक नंबर 0 साइज एक नंबर 2 3 4 के लिए मैंने सबके साइज मतलब बताये हुआ है कि कितने फंदे हमने डालने हैं और यह देखे हम दो रो बना लेंगे इसकी पिंक कलर से उल्टा उल्टा बनाना है यह देखे और यह एक्स्ट्रा है इसी में लपेटते वे चले जाएंगे ताकि यह खुले ना तो इसी में कि ने टेकिन लपेटते वे सारे हमने उल्ट उल्टे बना लेने हैं माँ और दो रो हमने बना लेनी है यैदा इसमें अब्लाइक कलिया अगर कर लेते हैं देके परंद्स यह मैंने दो रो बना ली है उल्टी उल्टी और दो रो बनाने के बाद हम fighters black कीomme लगाएंगे इसमें इसगो भी उल्टायोटा ही बनाना है नुअ कि इसको कि इसी में फोल्ड कर लेंगे तो ये तीन रो हमारी हो जाएगी उल्टी उल्टी तो तीन रो के बाद हमने देखिए कैसे बनाना है और जब आप ये तीन रो आपने किस कि साइज के लिए डालना है जैसे कि जीरो साइज एक तू तीन चार पांच छे साथ नमबर तक के आपने तीन रो बनानी है और बाकी आठ नो दस के लिए आपने पांच रो बनानी है ठीक है ये देखिए हमने तीन रो बनाई है और मैं ये साथ नमबर के खाना जी के लिए बना रही हूँ तो हमने ये त मेसर्मेंट भी इसका पूरा बनाया हुआ है कि आपने किस साइस के बनानी है तो मैंने सब का मिजर्मेंट डिया hissம एक दो तीन चार 5-6-7-8-9- 10- antibeson आप sk Ti mitigation के बनाएंगे 50ि Effect sempre तो आप इस measurement के साथ बना सकते हैं, बहुत ही असानी से बन जाएगे और बहुत ही beautiful dress बनकर त्यार होती है तो देखिए हम 7 number के गानाजी के लिए बना रहे हैं, तो 3 रो हमने बनानी हैं, और 3 रो के बाद देखिए क्या करेंगे सभी size के लिए मैंने पूरा measurement दिया है, आपको इसी के according बनाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा साथ number और यह देखिए, तीन रो के बाद देखिए, दो फंदे बनाने हैं, फिर दो नेट बनानी हैं, फिर दो फंदे दो नेट, फिर दो फंदे दो नेट, फिर दो फंदे दो नेट, फिर दो नेट बनानी हैं तो मतलब यह हमें यह बनाना है फिर उसके बाद देखिए तीन फंदे दो नेट चार फंदे उल्टे बनाएंगे फिर दो नेट बनाएंगे फिर चार फंदे उल्टे फिर दो नेट फिर चार फंदे उल्टे फिर रास्ट में तीन हमें फंदे बनाने ऐसा ही यह देखिए सार यह वूल को चेंज करना है ताकि यह सीधी तरफ से हमारा अच्छा सा दिखे तो यह देखिए दो फंदे उल्टे फिर जाली डाली फंदे को आगे करके जाली डाल दी दो जाली डाल दी है मैंने फिर देखिए दो फंदे उल्टे फिर बनाएंगे फिर दो जाली डालेंगे फ फंदे को आगे करेंगे और जाणी डाल देंगे पहर दो फंदे उल्टे अगेक एच लोप्ली के लिए ये वरो हमने पूरा उल्टा बनाना है और या देखिए हमं उल्टी स साइट से ही एड़ karी में तो यह पूरा उल्ट बना लेंगे और सीधी साइड में फिर से बनायें है जो उल्टी रो है पूरी उल्टी ही बनानी है और देखिए अब हमने 30 फंदे Approach उल्टे बनाने हैं वह बनी यह उर्वांड दालनी है प्रशार फंदे उल्टे यह द। यो फंदे उल्टे दो जाली और तीन फंदे लास्ट में उल्टे बना लेंगे तीन फंदे पहले हम उल्टे बनाएंगे तीन फंदे बना लिए फिर से जैसे हम जाली डाल रहेते उपर वैसे बनाएंगे फंदे को अपनी ओर रहें देंगे और सीधा फंदा बना देंगे जाली फिर फंदे को आगे करेंगे, जाली डालते, फिर से चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चा, फिर से जाली डालेंगे, फंदे को अपनी ओर रहने देंगे, और जाली डाल देंगे, देखिए, फिर फंदे को अपनी ओर करेंगे, जाली डाल देंगे, फिर से देखिए, एक, दो तीन चार फंदे उल्टे बना लिए फिर जाले डालेंगे दो जाले डालेंगे जाले डालेंगे फिर फंदे को आगे करें जाले डालेंगे फिर सब लास्ट में तीन फंदे उल्टे और ये रॉंग साइट की स्लाई पूरी उल्टी उल्टी बनानी है अब ये देखिए हम एक, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे बनाएंगे और फिर से दो जालिया डालेंगे यह देखिए दो जालिया पड़गी फिर सब बीच में देखिए एक, दो, तीन, चार और यह पाच, छे, छे फंदे हमने उल्टे बनाने फिर दो जालिया डालेंगे हैं ऐसी करके हमने सारे डेसाइन बना लेने हैं मेजरमेंट के साथ आप बनाएंगे तो आपको फिल्कुल भी दिक्कत नहीं होएगी तो अब यह देखिए बीच में फिर सा छे फंदे उल्टे बनाएंगे और दो जालियां डाल देंगे फिर फंदे को आगे करेंगे जाली डाल देंगे फिर सब भी 6 फंदे उल्टे 3, 4, 5, 6 अब दो जालियां डालेंगे यह देखिए अब 4 फंदे लास्ट में उल्टे 2, 3, 4 और रॉंग साइट पूरी उल्ट उल्टी बनाकर कम्प्लेट कर लेंगे अब पिंक कलर की फूल मैट करेंगी तो यह देखिए रोंग साइट कम्प्लीट कर ली है अब यह देखिए और यह देखिए हमारे फंदे भी बढ़ते वे चले जा रहे हैं अब यह देखिए मेजर्मेंट में अब हमने यह देखिए इवाली रो बनानी है फाइफ फंदे उल्टे बनाएंगे फिर दो नट बनाएंगे फिर आठ फंदे बीच में उल्टे फिर दो जाले फिर आठ फंदे उल्टे ऐसी करके हम यहां लास्ट तक बना लेते हैं आठ ये वाली रो जो 14 रो है ये वाली रो बना लेंगे आठ और हमारे 74 फंदे लास्ट में हो जाएंगे जब तक मैं बना कर आपको दिखा जाएती हूं और इस मेजरमेंट के अकोडिंग ही हमने बनाना है तो अभी ये तीन चार सुनाइया में बना कर फिर आपको दिखाते हूं जब तक 74 फंदे हमारे हो जाएंगे कि एक दो तीन चार और ये पांच पांच पन्डे उल्टे अब बीच में कितने पंडे हमारे को 8 पंडे जालीयां बनाएंगे अब 8 पंडे हमें उल्टे बना ले बीच में एक, दो, तीन, चार, पात, चे, साथ, आठ, फिर दो जालिया, फंदे को अपनी ओर रहने देंगे, जाले डाल देंगे, ऐसे सिधा करेंगे, फिर फंदे को अपनी ओर करेंगे, फिर जाले डाल देंगे, फिर से आठ फंदे उल्टे, बहुत ही सिंपल डिजाइन है और बहु और फिर से 8 ठंदे उल्टे, अब धेकि पर से 2 जालिया, और लास्क डिए 5 ठंदे रहे गरे हैं, अब वो दफी हम बना लेंगे, जो हम स्टार्ट थे 5 ठंदे बनाते हैं, फिर रास्क डिए 5 ठंदे मारे उतने ही बनाने हांगें, आप देखिए रॉंग साइड हमने पूरी उल्ट उल्ट बनाकर कंप्लीट कर लेनी है और तब तक बना लेती हो में जब तक 74 फंदे हमारे रह जाएंगे फिर उसके बाद में आपको बताऊंगी लास्ट वाली देखिए 8 फंदे बनाएंगे फिर दो नेट यानिकि जाली फि फे छोडा फंदे फिर लास्ट में दो जाली डालते हैं आठ फंदे हमने उल्ट बना लेने इसको बनाएंगे अम सेवेन्टी फॉर फंदे हमारे हो जाएंगे तो चलिए मैं इसको बना लेती हूं फिर उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे हमने इसके बाद बनाना है यह देखे 10 फंदे फिर यह हमने बनाने उल्टे फिर 18 फंदे हमने बीच में घटाने है फिर 18 फंदे हमने घटाने है और फिर लास्ट में 10 फंदे हमने बनाने है तो ये देखिए मैंने बना लिया है और बीच में देखिए मैंने 10 फंदे बना लिये पहले और फिर अब हम 18 फंदे घटाएंगे और सलाई में हमारे 74 फंदे हो गए थे अभी 10 फंदे पहले मैंने उल्टे बना लिए फिर अब बीच में हम देखिए 18 फंदे घटा रहे हैं दो फंदों का एक, दो फंदों का एक करते वे चले जाएंगे और 18 फंदे घट जाएंगे फिर उसके बाद फिर से हमने 18 फंदे बनाने हैं कि देखिए दो का एक दो का एक करते वे ऐसे ही हमने 18 फंदे घटा ले लेगे बहुत ही असानी से हमारे कानाजी की ड्रेस बनकर त्यार हो जाएगे और अब देखिए इस फंदे को भी हम ले लेंगे और 18 फंदे बना लेंगे उस फंदे को भी काउंट करेंगे यह देखिए चार पात छे साथ आर्ट नौं तस यारा पारा तेरा चादा फंद्रा सोला सत्रा अठारा अठारा फंदे देखिए हमने बना लिए देखिए अठारा फंदे बना लिए अब फिर से हमने देखिए दो काई करना है यह देखिए कैसे करेंगे दो काई फिर इस लाई में यह वलना फंदा डाल लेंगे और यह फंदा लेकर दो काई कर देंगे ऐसे ही अठारा फंदे इस तरफ भी हमने कम कर लेने हैं जैसे हमने वहाँ पर कम किये ऐसे ही इस तरफ भी कर लेंगे यह दो काई करते वे इतीन फंदे हमारे कम हो जाएंगे और लास्ट में हमारे दस फंदे रह जाएंगे जैसे हमने शुरू में दस फंदे बनाएं न वैसे हमने लास्ट में भी फिर दस फंदे बना लेने है तो यह हम बाजू की कट्णिंग कर रहे हैं तो आज देखिए दो कई करना और फिर हमारे अठारा फंदे कम हो जाएंगे इस फंदे को लेकर मैंने 10 बना लेने हैं उल्टे- उल्टे हमारी 18 फंदों की कटिंग हो गई है तो यह देखे पूरे हमने बना लिए हैं दीके साइड में 10 फंदे इस तरफ 10 फंदे और भीच में 18 फंदे बचे हैं अब इसको हमने पूरा उल्टा-उल्टा बना लेना है ब्लैक कलर कि उन से बनाएंगे एक पूरा उल्टा-उल्टा बना लेंगे इसको यह देखिए अब पूरा जैसे जत्ते भी फंदे हैं सबको उल्टा-उल्टा बना लेना तो यह देखिए मैंने पूरा उल्टा-उल्टा बना लिए अब यहाँ पर देखिए जितने हमारे जैसे बीच में अथारा फंदे घटाए थे ना तो 18 अमने भी फंदे घटाते ना उतने ही हमने सलाइआ बनानी है चाहए आप किसी भी size के बना रहे होंगे तो जितने हम फंदे घटाएंगे उतनी ही हमने यह सलाइआ उट्टी बनाकर complete कर लेनी है तो मैं बना लेती हैं फिर दिखाते हूँ आपको तो ये देखिए मैंने 18 सलाइएं बना ली है ये देखिए 1,2,3,4,5,6,7,8,9 नो यानि 9 दुनी 18 18 सलाइएं हमारी बनकर त्यार हो गई है अब हम पैर का जो कट होते हैं पैर के कट करेंगे यानि कि पजामी के जैसे बीच में कट होता है वो देंगे बीच में तो हम हाफ बन लेते हैं देखिए 2,3,4 और ये देखिए हाफ हमने बना लिया है और इसी को हमने अब पूरा बना लेना है उल्टा उल्टा ही बनाना है तो हमें इसकी साथ सलाईयां बना लेंगे उल्टा उल्टा हम साथ सलाईयां बना कर कंप्लीट कर लेंगे तो ये देखिए मैंने बना ली है यहां से देखिए तो अब इसको बंद कर लेंगे दो का एक दो का एक करते वे हम इसको बंद कर लेंगे 19 फंदे हमारे उस तरफ है उस पैर के और 19 फंदे यह है तो इसको हमने देखिए साथ सलाईयां बनाने के बाद बंद कर दिया है दो का एक दो का एक करते जाएंगे और इसको बंद करतेंगे तो यह देखिए एक साइट का हमारा बन गया है अब इसी जैसे हमने वह बनाया है न सेम वैसे ही इसको भी बनाना है अब यहां पर हमने आटेच कर लेना है दागे को यहां पर जोड़ लेंगे पिंकेलर का उन डालेंगे और इसकी भी जितनी वह स्लाइएं हमने बनाई है सेम वैसे ही बना लेना है तो यह देखिए हमने बना लिया है और इसको बंद कर लिया है और यह देखिए कितना सुंदर बनकर त्यार हो गया है हमारे पिजामे की शेप आ गई है अब यहां से देखिए हमने जहां से घटाई करी थी उसके नीचे वाली सलाई से हमने यहां से फंदे उठा लेने हैं यहां से फंदे उठा लेंगे यह हम फ्रिल बना रहे हैं इसमें तो देखिए कैसे उठाएंगे सलाई को ऐसे बीच में डालेंगे और ऐसे घुमा कर ऐस और कैसे उठाएंगे इसमें ऐसे फसाएंगे शिलाई को और ऐसे इस पर दागा चड़ा कर फिर निकाल लेंगे इसमें इसे निकाल लेंगे बहुत ही असानी से ऐसे हमने फंदे निकाल लेने हैं यह देखिए ऐसे आप करते चाहिए और इसे निकाल जाएगा बहुत ही असानी से तो यह देखिए फंदे हमने उठा लिए हैं अब इसको हमने पूरी रो पहले उन्ट उन्टी बनाकर कंप्रीट कर लेनी हैं यह देखिए पूरी रो में उल्ट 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 बना लूँगी तो यह देखिए मने उल्ट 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 बना लिए अब यह देखिए सीधी साइट से हम कैसे बनाएंगे इसको एक फंदा सीधा बनाएंगे अब इसमें हमने फंदे बढ़ाने एक फंदा सीधा बना लि हर एक फंदे में हमने अब जाले डाल दी है यह देखिए फंदे को अपनी ओर करेंगे यह फंदे सीधा बना लेंगे और उस फंदे को हमने इसी में मतलब दबाते चले जाना है ताकि यह खुल लेंगे न इसी में फोल्ड कर रहे हैं हम इसको और यह फंदे को आगे करेंगे और सीधा बना लेंगे तो हमारी जाली पढ़ती भी चली जाएगी तो ऐसे ही हमने पूरी रो बना लेनी है जाली फंदे को आगे करेंगे सीधा बना लेनी है तो चलिए इसको बना लेती हूं ऐसे ही तो ये देखिए पुरी रो मैंने बना ली है और अब ये रॉंग साइड की रो में पूरा उल्टा उल्टा बना कर कंप्लीट कर लेंगे जो जाली वाले फंदे हैं उनको भी उल्टा बनाना है तो इसको भी बना लेती हूं फटा पर और फिर से देखिए सीधी रो में हमने फ अपन्दय को अपनी और जाली डालते हुए ईक बन्द सीदा एक परी रहे है इसे पMc बढ़ जाएंगे हमारे और फ्रे बहुत ही अच्छी बने करे थ्यार हो दो काई एक करते वे ऐसे फिर ये वला फंदा इसलाई में डाल कर दो काई करना है फिर ये वला फंदा डाल कर ऐसे ही दो काई करते करते सारे फंदे हमारे बंद हो जाएंगे ये देखे किते असानी से बंद होते चले जा रहे हैं तो ये देखे बंद हो गए और ये देखे कितने सुन्दर हमारी ड्रेस बन गई है और अब हमने देखे यहां से फंदे उठाने हैं कैप के लिए और यहां से हमने जैसे हमने वहां फ्रिल वाले में उठाये थे फंदे से यहां भी फंदे उठाने हैं ऐसे ही फस आकर हमने देखिए फंदा निकालते हुए चले जाना है यह देखिए 20 फंदे हम उठा लेंगे कैप के लिए कि देखिए कितने असानी से निकल रहे हैं फंदे पास पास हमने उठा लेने हैं ऐसे बीच में जगा हमें नहीं छोड़नी है वरना बहुत ही गुंदा लगता है इसलिए पास पास आप सलाईसे ऐसे उठाते हुए चले जाएंगे तो यह दिखिए यह हमारे ट्वेंटी बंदे हो गये हैं यह लास्ट का बंदा यह दिखिए तो ट्वेंटी बंदे हमने उठा लिये हैं अब इसको हमने उल्टा उल्टा बना लेना है जितने हमने 20 फंदे उठाए हैं 20 सलाईएं हमने बना कर कंप्लीट कर लेनी है और यह दिखिए हाफ आफ हमने बना लिए 10 फंदे इस तरफ है 10 फंदे उस तरफ है अब इसको भी जोड़ देते हैं यानि कि 20 सलाईएं बनाने क पर दोनों फंदे ऐसे गिरा देंगे फिर से एक फंदा इस सलाई से लेकर इसको बुल लेंगे और फिर पीछे वाला फंदा उठाकर आगे बार गिरा देंगे ऐसे इस तरीके से आप बनाएंगे न तो बहुत ही सफाई से हमारा जो है जुट जाएगा आप इसे ऐसे भी जैसे मैंने नीचे बताया था ऐसे भी बंद कर सकते थे पर आप इस तरीके से बंद करेंगे न तो बहुत ही सुन्दर लगेगा हमारा कैप तो ऐसे ही सारे फंदे गंचेंथे करने और पीछे से आगे वाले वाले पंद के तो आगे वाले बिल्कुल बन गई है अब हमने बस सिलना है तोड़ा सा सूूई की सायता से से लेंगे इसको पेले हम उल्टा कर लेंगे दोनों पैर ये यह लगानी है हमने सूई की सायता से और बीच में हमने उपर तब थोड़ा सा जोड लेना है कि अब डिखिए है हम अच्छे से यहां पर नॉट लगा कर इसको पक्क कर लेंगे फिर कि कि शिल लेंगे यहां तक हम भी यहां तक सील मुझे तहें अब यह देखिए यह मैंने एक साइड का सिल लिया है अब यहां बीच में भी मैंने पक्का कर लिया है अब यह देखिए दोनों साइड के पैर हमारे सिल गए हैं इसको हम सीधा करेंगे अब और यह देखिए किती सुन्दर हमारी ड्रेस बनकर त्यार हो गई है और आप एक बारी मेजरमेंट देख लीजे और स्क्रिन शोट ले लीजे चीज भी साइस का बनाएंगे पूरा मेजरमेंट बने दिया हुआ है इससे आप बहुत ही असानी से बना पाएंगे ड्रेस को बिल्कुल मेजरमेंट के अकोर्डिंग चलेंगे तो ड्रेस बनकर बहुत अच्छी बनेगी और ये देखिए आप में काना जी को पना कर दिखा देती है ये देखिए हमारी काना जी पैन कर बहुत ही सुन्दर लग रहे हैं और ये देखिए ड्रेस बिल्कुल फिट आई है हमारे काना जी के लिए तो ये साथ नंबर की मैंने ड्रेस बनाई है आप कोई भी नंबर की ड्रेस बना सकते हैं तो फ्रेंट्स अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर जरू किजिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिएगा तो फ्रेंट्स फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ तब तक के लिए भाई थेंक यू